बुंदी में प्रशास्तिन की बड़ी लापरवाही आई है सामने चुहां लालपूरा पंच्वायत के लोग ट्यूब से नदी पार करने को मजबूर हो चुके हैं जरसल इस पंच्वायत के बागता किशिनपूरा जॉलेडा और सगावता के भी शुमांगली नदी है जिसके चलते पंच्वायत मुक्षाले जवाने के लिए नदी पार करने पड़ती है नाव का इंतिजाम और फूल नहीं होने के चलते लोग ट्यूब से ही नदी पार कर रहे हैं जिससे कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है गौरतलाव है कि पिछले ही दिनों कोटा के चंबल में नाव पलटने से हुए हादसे में कम से कम 14 लोगों की मौत हो गई थी और लगतारी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं आप देखिए हैं आप रखिस सरीके से ट्यूब पर बैट कर इस नदी को पार किया ज़ा रहा है हलाकि आपको ज़ानकारी थे तो हाला आप देखिए हैं तमाम अधिकारी क्यूब से नदी पार करते लोग यह तस्वीर लगतार हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से ऐसा पानी में कि ट्यूब के सर ये एक शोड से दूसरी शोड पर जाने की पूरी कोश्चिश यहां पर की ज़ा रही है और अपने ज़ान को जोखी मिटाल करिए जो फैसला है वो यहां पर लिया ज़र आए लेकिन इसनी बीच में आपको ज़ानकारी देखा कि किस तरीके से यहां पर तमाम अधिकारी उश्व हैं उनके कानों तक जू भी नहीं रही है तो यह बड़ी और हम जानकारी और तमाम तस्विरे आप तो दिखाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं भूंदी की तस्विरे जो आपर ट्यूब पर सवार होकर जो लोग हैं जो ग्रामीड हैं वो एक शोड से दूसरी च्वर पर जाने की कोशिश कर रही हैं ऐसे मैं आपको जानकारी देखास तर पर कि तमाम अधिकारी उच्वे हैं वो अभी भी मौन हैं कुछ भी बोलने को तयार नहीं है और कोई भी कारवाई यहां पर नहीं हो रही है